नमस्कार, मैं रणधीर आप सबका Parivartan Mathematics के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। तो हमने पिछले क्लास में बहुत सारा रूल पढ़ा था कॉम्बिनेशन वाला, आज उस पर हम लोग क्वेश्चन करेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन नंबर वन, आप देखेंगे कि अच्छा पिछले क्लास में आपको रूल पढ़ाया गया था, तो देखिए इसमें वही चीज़ है, थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट रहेगा। देखिए इसमें क्वेश्चन एग्जाम में जो आता है, जैसे यहाँ बोला है कि एक नंबर दे दिया है, एक्स और वाई मिसिंग है, ये छः नंबर छः अंकों की संख्या है और बोल रहा है वो तीन, वो क्या क्या से, देखिए ध्यान दीजिएगा, वो तीन से सात से और तेरह से डिवाइड हो रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, हमने जो, आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हमने जो रूल पढ़ा था याद कीजिएगा, उसमें यहाँ तो तीन एक एक्स्ट्रा दिख रहा होगा, हमने सात, यहाँ सात है और यहाँ क्या है तेरह है, है कि नहीं। तो ध्यान दीजिए वो तीन और सात और तेरह, ये जो संख्या दिख रहा है ये तीन से सात से और तेरह से पूरा पूरा कट रहा है। तो अब तरीका क्या हमने सीखा था, हमने ये तरीका सीखा था, देखिए हम लोग ये तीन हटा दिए थोड़ा देर के लिए दिमाग से। अगर हम लोग बात करें तो हम लोग सीखे थे किसका रूल सीखे थे, सात ग्यारह और तेरह का कॉम्बिनेशन रूल सीखा था हमने, सात ग्यारह तेरह का सीखा था। तो उसमें क्या सीखा था, वो तीन तीन का पेयर बना लेते थे और अंतर करके देखते थे। एक और बात है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसके पिछला वीडियो जरूर देखिएगा जी, क्योंकि पिछले वीडियो में इसका थ्योरी है, यहाँ पे तो ये क्वेश्चन चल रहा है तो आपको ये डायरेक्ट समझ में नहीं आएगा। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप इसका पिछला वीडियो देखिए, इससे पहले जो आया था उसमें जो शुरू का थ्योरी है वो जरूर देखिए, उसी पे बेस्ड आज क्वेश्चन हो रहा है, तो उसको जरूर आप लोग देख लीजिए। तो हम लोग क्या सीखे थे कि हम लोग सीखे थे तीन तीन का पेयर बनाया जाता था, तीन तीन का, जैसे कोई भी संख्या यहाँ दिया रहेगा ना, कोई भी संख्या का हम लोग तीन तीन का पेयर बनाते थे। मान लीजिए यहाँ कोई भी संख्या और उसका अंतर करते थे, याद कीजिए, और यहाँ चेक किया जाता था जो अंतर आ रहा है वो सात ग्यारह तेरह से कट रहा है कि नहीं, ऐसा कुछ सीखे थे हम लोग। तो अब इसमें क्या हो रहा है कि हम लोग सात ग्यारह तेरह का सीखे थे और आपको लग रहा होगा अरे सर इसमें तो तीन सात तेरह दिख रहा है, तो अब कैसे करेंगे हम लोग। तो तीन वाला के लिए अभी दिमाग में मत रखिएगा। अभी ये देखिए, अगर हम बोले कोई चीज़ सात और तेरह, कोई चीज़ सात और तेरह से कट रहा है तो तेरह सत्ते वो इक्यानवे का डिविजन, वो एक नाइन्टी वन से पूरा, वो नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा, मतलब नाइन्टी वन से वो पूरा पूरा कट जाएगा। और ये तीन वाला बात अभी चिंता मत कीजिएगा, हम आपको बताएंगे ये तीन कैसे चेक होगा। तो ये चीज़ हम लोग पिछला क्लास में पढ़े थे, तो थोड़ा सा देखिए हम अब शुरू करते हैं। ये तो पिछला का थोड़ा सा डिटेल बता दिया हमने, इसको हटा दे रहे हैं। अब हम लोग देखें क्या देखेंगे, अब थोड़ा सा देखिए हो क्या रहा है कि इस क्वेश्चन को बनाने का क्या तरीका रहेगा, हम लोगों ने क्या सीखा था, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए। जैसे कि ये संख्या यहाँ पे क्या है देख लेते हैं हम लोग, धीरे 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 आपको समझ में आएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे हम यहाँ लिख दे रहे हैं इस जगह पे कि two one seven zero एक्स और वाई है, है। अब हम लोग सीखे थे क्या कि हम लोग तीन तीन का पेयर बना के, यही चीज़ के लिए हम पिछला थ्योरी दिए थे, तो इसमें तीन का पेयर बनाए। जैसे तीन का पेयर बनाएंगे तो यहाँ ये तीन का पेयर और ये तीन का पेयर, और हम इन दोनों का डिफरेंस लेते थे, अंतर लेते थे। अंतर में, अंतर का मतलब होता है बड़ा वाला में से छोटा वाला घटाया जाता है। तो अगर यहाँ कोई बोलेगा कि बड़ा क्या है तो 217, क्योंकि ये जीरो एक्स वाई है, एक्स वाई यहाँ मिसिंग टर्म है, तो तरीका क्या होगा, इन दोनों का अंतर लेना है, तो अंतर लेना है तो 217 में से ये घटाएंगे, तो जो अंतर आएगा, देखिए यहाँ अंतर हम ले रहे हैं जैसे कि टू वन सेवन और फिर यहाँ जीरो, ये एक्स वाई, और इसका जो डिफरेंस आएगा वो जो यहाँ पे जो भी इसका जो अंतर आएगा, इस जगह पे जो भी आएगा वो पक्का जो होगा, अगर कोई चीज़ ती, तीन और सात से तीन, सॉरी तेरह और सात से भी तो कट रहा है ये, तो पक्का तीन से भी कट रहा है, उसका भी बात हम लोग करेंगे। जो चीज़ है इसका मतलब ये है कि ये सात और तेरह से कटने का मतलब वो नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा। मतलब अगर जो भी चीज़ इसका जो डिफरेंस आएगा वो 91 से कटना चाहिए, क्योंकि वो सात और तेरह से भी कट रहा है, तो तेरह से तो इक्यानवे, तो इक्यानवे भी से तो कटना चाहिए। तो जो इनका डिफरेंस आएगा, मतलब डिफरेंस का मतलब माइनस करेंगे, बड़ा में से छोटा घटाएंगे, तो जो यहाँ आएगा इस जगह पे जो आएगा वो पक्का जो होगा ना वो 91 का मल्टीपल होगा, 91 का मल्टीपल होगा, 91 का क्या होगा, मल्टीपल होगा। तो अब यहाँ पे आए कितना, तो अब ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अगर हम लोग बोले कि 217 है, ध्यान देने वाली बात है, 217 है और उसमें से यहाँ जीरो है, यहाँ दो ही डिजिट का कोई संख्या घटा है, तो कितना यहाँ आया होगा। तो आप देखिए, आप, आप ध्यान दीजिएगा तो 91 का तो बहुत सारा मल्टीपल होता है, लेकिन यहाँ 91 का कौन सा मल्टीपल होगा, तो एक बार में लगेगा, एक बार में तो बहुत कम हो जाएगा, वो तो एक बार में 91 हो जाएगा, तो 217 में से दो अंक घटा के यहाँ एक बार 91 नहीं आ सकता है, तो यहाँ दो बार तो आपको कम से कम लेना होगा। तो दो, दो से गुना कीजिए, 91 को दो से गुना करेंगे तो दो एक कम दो और दो नवा अट्ठारह, ये आएगा। इसका मतलब ये है, अच्छा आपको लग रहा होगा दो ही का क्यों लिए, क्योंकि देखिए हो क्या रहा है, 217 में से दो अंक का कुछ घटा रहे हैं संख्या, तो नाइन, दो सौ सत्रह में से दो अंक घटाएंगे तो कभी एक बार में लगाएंगे तो यहाँ 91 आ जाता है, कभी 91 आएगा घट के, कभी नहीं आएगा, तो कम से कम दो बार में लगाना होगा। अच्छा कोई सोचेगा कि सर तीन बार में क्यों नहीं लगाए, क्योंकि देखिए अगर आप तीन बार में लगाएंगे तो 91 गुना तीन क्या होता है, तीन एकम तीन और तीन नवा सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर होता। अगर इसको हम गुना करते तो हमको कितना मिलता है, दो सौ तिहत्तर मिलता। तो यहाँ पे देखिए 217 में से कुछ घटा के कभी 273 आ सकता है, यहाँ दो सौ टू सेवेंटी वन आया है कि नहीं? तो आप देखिए यहाँ टू सेवेंटी वन भी तो नहीं आ सकता, दो सौ सत्रह में से कुछ घट रहा है तो इससे ज़्यादा कैसे आएगा? तो पक्का वो दो का ही मल्टीपल होगा। अच्छा ये नाइन्टी वन से ही क्यों चेक कर रहे हैं? क्योंकि जो चीज़ें सात और तेरह से कटेगा वो पक्का इक्यानवे से भी कटेगा, जो सात और तेरह से कटेगा वो इक्यानवे से भी कटेगा। और ये तरीका था ये वाला, इसीलिए बोल रहे हैं ये जो हम पेयर बना रहे हैं ना तीन तीन का, ये कैसे हो रहा है आप जाके देखिए पिछला क्लास तो जाके समझ में आएगा। तो क्या होगा, इसका मतलब ये है कि ये पक्का 92 गुना दो वन एटी टू होगा। तो अगर ये 182 है तो यहाँ वाला कैसे निकलेगा मिसिंग टर्म कि ये क्या इतना कितना होगा? तो आप देखिए यहाँ पे, अच्छा सात में से दो जाएगा तो इसका मतलब ये कितना होगा, सात में से दो गया, सात में से दो गया, ये कितना होगा? तो कहेंगे ये पाँच होगा सर। और यहाँ पे देखिएगा, यहाँ तो एक में से आठ घटेगा नहीं तो हासिल लेंगे, तो ग्यारह में से आठ गया, तो ग्यारह में से आठ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? ग्यारह में से आठ गया तीन हो जाएगा और एक में से एक गया जीरो है ये है। इसका मतलब ये है कि अच्छा ये चीज़ हम इसमें से ये क्यों घटा रहे हैं, क्योंकि इन दोनों को घटा के अगर ये आया है ना तो पक्का इसमें से ये घटाने पे ये आ जाएगा। इस चीज़ को ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर हम बोले कि दस में से आठ घटाए हैं तो दो आया है, दस में से आठ घटाए हैं तो दो आया है, और हम यहाँ पे ना ये नहीं बताएं कि यहाँ क्या है, यहाँ पे मान लीजिए मिसिंग कर दे कि आठ हम नहीं बताएं, तो हम कहेंगे यहाँ क्या था कि दस में से घटा तो दो आया, तो हम कहेंगे दस में से दो घटा लीजिए, यहाँ पक्का क्या आएगा, आठ आएगा। उसी तरह से हम लोग कर रहे हैं, यहाँ मिसिंग है ना तो इसमें से ये घटाएंगे ना तो ये आ जाएगा, इसमें से ये घटाएंगे तो ये आ जाएगा। तो हमारा क्या आया देखिए, इस चीज़ को समझिए, इसको हटा दे रहे हैं। अब देखिए हो क्या रहा है, इसके बाद आप समझिए, इसका मतलब x आपका तीन आ गया और y आपका क्या आ गया, पाँच आ गया। तो अब तरीका क्या होता है, अब यहाँ पे देख लीजिए जो संख्या है यहाँ पे आप x के जगह पे आप तीन रख लीजिए और y के जगह पे क्या रखेंगे आप, पाँच रख लीजिए और चेक कीजिए, ये तो पक्का ये जो है वो तीन तेरह और सात से कटेगा क्योंकि 91 का मल्टीपल है। अब आपको ये जो तीन है ना ये चेक कर लेना है कि क्या यहाँ पे x के जगह हम तीन और y के जगह पाँच रखेंगे तो ये पूरा जो संख्या आएगा वो तीन से भी तो कटना चाहिए। तो अब देखिए तो तीन से कटेगा, तो आप देख लीजिए चेक करके, कैसे चेक कीजिएगा, देखिए सात आठ तीन दस, देखिए दूसरा कलर से कर दे रहे हैं चेक, ये वाला से देखिए सात और तीन दस, और दस और पाँच पंद्रह, आप पंद्रह तो तीन से खत्म हो जाएगा और दो और एक तीन। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे x बराबर हम तीन रख दे और y बराबर पाँच रख दे, यहाँ पे x जो है, यहाँ पे x जो है, यहाँ पे तीन है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे x जो है कितना है, तीन है। तो अब यहाँ पे तीन रख दीजिए, वहाँ पाँच रख दीजिए तो काम कर जाएगा। इसका मतलब ये है कि जो हमारा यहाँ पे x तीन आया y पाँच आया, यहाँ रख रहे हैं तो वो सा, सात और तेरह से तो कटे रहा है, साथ में वो तीन से भी कट जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि x का वैल्यू आपका क्या आया, तीन आया और y का वैल्यू क्या आया, पाँच आया। तो हम अगर इसको देखें क्या मांग रहा था, x प्लस वाई, इसका मतलब तीन प्लस पाँच, पाँच तीन आठ, इसका मतलब ये है कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। इसको देख लीजिए एक बार और, हम इसको समझा दे रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन ये सब ये सब मेंस में क्वेश्चन आया हुआ है, SSC के मेंस का क्वेश्चन है, तो थोड़ा सा एक बार और इसको हम समझा दे रहे हैं, आप समझिएगा बात को। एक बार और इसको हम समझा देंगे, पहले आप इसको नोट कर लीजिए, इसको साफ से लिख दे रहे हैं। ये तीन था, ये पाँच था। देखिए एक बार और हम इसको समझा रहे हैं, एक बार और समझने की कोशिश कीजिए। हम लोग क्या कर रहे हैं, जो संख्या तीन, सात और तेरह से कटेगा, जो तीन, सात, तेरह से कटेगा, हमने क्या किया, जो चीज़ सात और तेरह से कटेगा वो इक्यानवे से भी तो कटेगा। तो हम लोग सीखे थे पिछले क्लास में सात और तेरह का DIVISIBILITY RULE कि आप तीन तीन का पेयर बनाएंगे और इन दोनों का आप डिफरेंस लेंगे। तो अंतर लेने का तरीका था कि आप बड़का में से छोटका घटाएंगे, तो यहाँ दो सौ सत्रह बड़ा है जीरो एक्स वाई से। यहाँ देखिए एक्स वाई कुछ भी होगा तो ये वाला जो होगा तीन डिजिट और ये होगा, ये दो सौ सत्रह तो बड़ा आएगा। तो दो सौ सत्रह में से हम जीरो एक्स वाई वाला घटाएंगे तो जो यहाँ आएगा, जो भी यहाँ आएगा, जो ये वाला जगह पे आ रहा है वो पक्का हम बोल रहे हैं नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा, क्योंकि जो सात और तेरह से कटेगा वो इक्यानवे से कटेगा। और ये रूल हम पिछले क्लास में सिखाए थे तीन तीन का पेयर, इसका मतलब ये पक्का यहाँ जो आएगा वो इक्यानवे का मल्टीपल होगा। तो हमने क्या किया, एक बार में जब हम लेंगे तो इक्यानवे गुना एक लेंगे तो यहाँ तो इक्यानवे आ जाएगा, और कभी भी दो सौ सत्रह में से कोई दो डिजिट घटा के इक्यानवे नहीं आ सकता है। इसका मतलब आपको दो बार में लगाना होगा। तो दो बार में लगाएंगे तो एक सौ, अ, कितना आ रहा है, वन एटी टू आ रहा है। तो अगर अच्छा एक और बात, तीन बार में लगाने से वो दो सौ सत्रह से पार हो जा रहा था, तो कोई चीज़ घटाएंगे तो कभी भी दो सौ सत्रह से पार थोड़ी होगा, वो दो सौ सत्रह से कम आएगा, तो पक्का वन एटी टू ही यहाँ पे होगा और किसी का पॉसिबिलिटी नहीं बन रहा है। तो हम कहेंगे कि अगर यहाँ वन एटी टू है तो ये एक्स और वाई क्या होगा, तो हम लोग क्या किए, सात में से दो गया तो ये पाँच, ये एक में से आठ, एक में से आठ नहीं जाएगा, हासिल लेंगे, ग्यारह में से आठ गया तीन और एक में से एक गया जीरो, इसका मतलब एक्स तीन आया वाई पाँच आया। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, एक्स के जगह तीन रखा, वाई के जगह पाँच, और देखा कि ये जो संख्या बन रहा है वो तीन से भी तो कटना चाहिए, सात और तेरह से तो ये कटेगा क्योंकि ये इक्यानवे का मल्टीपल है, लेकिन तीन से एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि कट रहा है कि नहीं कट रहा है, वो कटेगा ही कटेगा क्योंकि और कोई यहाँ पॉसिबिलिटी नहीं बन रहा है। तो आप देख लीजिए ये तीन तीन से चला जाएगा, सात पाँच बारह दो और एक तीन चला जाएगा, इसका मतलब ये तीन से भी कटेगा, योग करके चेक किया जाता है तीन, इसका मतलब ये है कि कन्फर्म है कि एक्स तीन आया होगा और वाई पाँच, जोड़ लीजिए आंसर आठ आ जाएगा। तो इसको आप देख लीजिए। अब दूसरा क्वेश्चन करेंगे, एक दो क्वेश्चन कीजिएगा तो ज़्यादा समझ में आने लगेगा। और ये अगर वीडियो आप देख रहे हैं तो पिछला आप जरूर देखें, थ्योरी नहीं तो नहीं समझ में आएगा।
अब हम लोग दो नंबर देखेंगे। देखिए दो नंबर उसी तरह का, देखिए अगर पिछला क्वेश्चन में कुछ कम अगर समझ में आया है तो इसमें कोशिश कीजिए समझने का, आज समझ में आएगा। कहने का मतलब है ये SSC सीजीएल के मेंस में क्वेश्चन आया है, तो आप पिछला थ्योरी देखिए क्या हम बताए थे, सात वाला और तेरह वाला रूल, अगर आप वो देख लेंगे तो ये ज़्यादा समझ में आएगा। अगर आपने वो नहीं देखा है तो फिर ये समझने में दिक्कत होगा आपको, तो ज़रूर वो पिछला वीडियो आप देखें। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, यहाँ भी क्वेश्चन उसी तरह है, एक पाँच अंक का संख्या दिया हुआ है, करा तीन सात तेरह से जाएगा। और एक और बात, एक दो क्वेश्चन कीजिएगा ना तो कॉन्फिडेंट लेवल अपने बढ़ेगा। तो अगर हम लोग यहाँ बात करें कि इसमें क्या होगा, तो देखिए तरीका वही रहेगा। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए वन है, एट है, फाइव है, ए है और बी है, है। तो हम लोग तीन तीन का पेयर बनाएंगे। तीन तीन का अगर आप पेयर बनाएंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ सर तो तीन का पेयर बन जा रहा है और यहाँ तो दो ही गो है, तो हम याद कीजिए बताए थे वो जीरो दे के एक और पेयर बना लेंगे, जीरो दे के एक और क्या करेंगे, पेयर बना लेंगे। बना लिए, देखिए बन गया पेयर। तो अब क्या तरीका होगा, जो इनका अंतर होगा, तो अंतर मतलब बड़का में से छोटका घटाना है, पक्का ये बड़ा होगा कि पाँच के साथ यह दो अंक है तो ये पाँच सौ के लगभग ऊपर होगा और ये अठारह ही है तो बड़ा ये है। तो इसका जब डिफरेंस लेंगे तो क्या आएगा, डिफरेंस इसका आएगा कि बड़का ऊपर रख रहे हैं फाइव ए बी, ठीक है, कैंसिल, फाइव ए बी, ठीक है। और अगर आप देखेंगे कि ये ज़ीरो वन एट है और कहें कि इसका जो अंतर आएगा, जो भी इसका अंतर आएगा यहाँ पे वो क्या आएगा, तो आप कह सकते हैं अभी अभी हमने सीखा कि जो चीज़ें जो चीज़ें सात और तेरह से कटेगा वो पक्का सात और तेरह का मल्टीपल कितना होता है, नाइन्टी वन, वो नाइन्टी वन से कटेगा। और नाइन्टी वो रूल भी बताए हुए हैं, इसमें ये रूल ही क्यों लगा रहे हैं, आप पिछला वीडियो देखिए समझ में आएगा। तो इस इन दोनों का जो अंतर होगा, अंतर मतलब बड़का में से छोटका लेंगे तीन तीन का पेयर बना के, तो देखिए यहाँ जो पेयर बना एक फाइव ए बी दिख रहा होगा और यहाँ कितना दिख रहा है जीरो वन एट। अब यहाँ जो डिफरेंस आएगा, जो अंतर आएगा वो जो होगा आप कह सकते हैं वो क्या होगा, तो हम कह सकते हैं वो नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा, नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा, नाइन्टी वन का क्या होगा मल्टीपल। यहाँ जो आएगा वो पक्का क्या होगा, तो हम कहेंगे कि नाइन्टी वन का मल्टीपल। तो यहाँ जो भी आएगा वो नाइन्टी वन का क्या होगा, मल्टीपल होगा। तो अब देखिए आप यहीं पे सोचिए कि कितना बार में आप लगाइएगा, पाँच सौ के करीब चाहिए तो कितना बार में लगेगा, देखिए तो खुद से ध्यान दीजिए कितना बार में लगेगा। देखिए पाँच, अब देखिए पाँच, देखिए एक बात आप समझिएगा कि पाँच सौ कुछ है और उसमें से अठारह घट रहा है तो पाँच सौ के नज़दीक चाहिए आपको, पाँच सौ से कम नहीं चाहिए आपको ज़्यादा। तो आप देखिए तो कितना होगा, अगर हम लगाएं नाइन्टी वन गुना क्या लगा लें, मान लीजिए छः लगाते हैं तो छः एकम छः और नौ छक्के चौवन, पाँच सौ इतना आएगा। अगर हम नाइन्टी वन को सात बार में लगाएं तो कितना आएगा, सात एकम सात, नौ सत्ते तिरसठ, तो पाँच सौ से भाग जाएगा, इसका मतलब पक्का ये लेना होगा। अब देखिए सात बार लगाने से यहाँ 600 कुछ आ जाएगा, तो 500 कुछ में से 1800 घटा के कभी 600 तो नहीं आएगा, तो पक्का ये नहीं होगा। तो पक्का क्या होगा, यहाँ पे 91 का मल्टीपल जो होगा वो 6 गुना लेंगे, तो 91 गुना तो छः एकम छः और नौ छक्के चौवन। अब देखिए यहाँ पे 576 लिख दिए। अच्छा 91 का छः ही का क्यों मल्टीपल लिए, क्योंकि 500 के करीब चाहिए था, और तो 91 गुना छः ही 500 के करीब जाएगा, क्योंकि अगला जो सात गुना होगा वो 600 से पार है। तो कोई भी चीज़ 500 से में से आप कुछ घटा रहे हैं, 500 समथिंग में से कुछ घटा रहे हैं, तो कभी 600 तो नहीं जाने वाला है। तो अब क्या होगा, अब देखिए अब आपको समझ में आएगा। अच्छा हमको अगर ये वाला चाहिए, इसका मतलब देखिए ध्यान दीजिए, इसमें से ये घटाए हैं तो ये आया, इसका मतलब ये दोनों को जोड़ेंगे तो ये आएगा। तो देखिए आठ छः चौदह, तो चौदह का मतलब ये कितना हो जाएगा, देखिए अगर आठ छः चौदह, तो चौदह का मतलब यहाँ चार लिखाएगा, हाथ में एक, चार और एक पाँच, और ये हाथ वाला एक छः, तो पक्का यहाँ छः होगा, और पाँच और जीरो पाँच, इसका मतलब यहाँ पे जो होगा ए कितना आया छः और बी कितना आया चार। अब आप एक बार इसको रख के भी देख लीजिए। देखिए यहाँ क्या हो रहा है कि आप समझने का कोशिश कीजिएगा तो समझ में आएगा क्या कि इन दोनों का डिफरेंस लिया जाता है, अंतर ले लिए, और जो इनका अंतर आएगा ना वो 91 से कम मल्टीपल होगा, मतलब 91 के वो पहाड़ा में आता होगा। और आपको ये भी ध्यान देना होगा कि 500 कुछ में से 18 समथिंग घट रहा है, 18 ही घट रहा है, तो 500 कुछ में से 18 घटेगा तो 500 के ही नज़दीक आएगा। और आप देखिए कि 91 एक बहुत बड़ी संख्या है। अगला देखिए 91 से हम सात बार में लगा रहे थे तो वो छः सौ सैंतीस हो रहा था, कभी 500 कुछ में से 1800 घट के 18 घट के 637 तो नहीं आएगा, तो पक्का वो छः बार में जाएगा और 576 होगा। आपको लगेगा सर वो अगर पाँच बार में क्यों नहीं गया, आप देखिए पाँच बार में करते तो बहुत कम हो जाता है, इक्यानवे कम हो जाता है। देखिए करके गुना पाँच एकम पाँच और नौ पंजे पैंतालीस, वो चार सौ पचपन हो जाता है। तो एक बार सोचिए पाँच सौ कुछ में से अट्ठारह घटा के कभी चार सौ पचपन इतना कम थोड़ी हो जाएगा, अट्ठारह ही तो लेस हो रहा है। तो इसका मतलब पक्का जो होगा ये भी नहीं होगा, इसका मतलब पक्का ये वाला ही होने वाला है। तो अब देखिए क्या किए, 91 को छः से गुना किए तो पाँच सौ छियालीस आया। अब क्या करना है, अगर ये वाला चाहिए तो इसमें से ये घट के ये आया है तो इन दोनों को जोड़ने से ऊपर वाला आएगा, तो आठ छः चौदह का चार हाथ में एक चार एक पाँच एक छः, और यहाँ पे कुछ नहीं पाँच और जीरो में पाँच, इसका मतलब ए क्या आया छः। इसका मतलब यहाँ पे देखिए आपको देखना क्या है, यहाँ देखिए ए जो है वो छः आया है और जो बी आया है वो चार आया है। अब हम यहाँ पे ये रख के देखेंगे कि ठीक है, ये तो तीन और सात से ना कट रहा है, अभी तो तीन सॉरी सात और तेरह से ना कट रहा है, इक्यानवे से कटने का मतलब सात और तेरह से कटना होता है। तो अब हम देखेंगे क्या यहाँ पे छः और चार रखें, क्योंकि और कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रहा है तो पक्का ये सही होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो आप रख के भी देख लीजिए कि छः और चार रखेंगे तो क्या होगा, क्या छः से कट जाए, तीन से कट जाएगा? तो देखिए छः और चार रखेंगे तो तीन से कट रहा है, कैसे? देखिए ये आठ आठ और एक नौ खत्म, नौ तो तीन से कट जाता है। उसके बाद आप देखिए ये छः तीन से कट जाएगा और पाँच और चार नौ भी तीन से कट जाएगा। इसका मतलब ये पक्का हो गया, ये पक्का हो गया कि ये तीन से भी कटेगा यहाँ छः चार रखने पे, और इक्यानवे से कटने का मतलब है वो सात और तेरह से भी कटेगा। इसका मतलब ए जो है ये कन्फर्म है कि छः होगा और बी कन्फर्म है कि चार होगा। और मांगा क्या था आपको, मांगा क्या है देख लीजिए, मांगा क्या है आपको ये भी तो देखना होगा आपको कि मांगा क्या है। A plus B plus A into B, इसका मतलब ए प्लस बी का मतलब छः प्लस चार और प्लस ए इंटू बी का मतलब छः इंटू चार, तो छः और चार दस, दस प्लस छः चौके चौबीस, तो जोड़ने पे कितना आ जाएगा चौंतीस। इसका मतलब हमारा आंसर जो होगा वो कितना होगा चौंतीस। ध्यान दीजिएगा, आपको जो मांग रहा था ये मांग रहा था, तो ए और बी निकाल के ये मांग रहा था, देखिए ये, तो इसको देख लीजिए एक बार। और SSC में ये बढ़िया लेवल का सवाल है, दिमाग लगाना होगा, नहीं लगाइएगा नहीं बनेगा जी। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। ये तो दो नंबर था, अब हम लोग देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन। इसको आप देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा बातों को। देखिए देखिएगा सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के हैं, अगर आप ध्यान दीजिएगा खूब अच्छा समझ में आएगा। और ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, अगर आप नहीं सीखेंगे तो फिर आपका सिलेक्शन में प्रॉब्लम हो जाएगा। आप करिए पूरा क्वेश्चन, पूरा में पूरा ही सीखना पड़ता है, हर क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। देखिए ये वो क्वेश्चन है, पॉसिबिलिटी वाला क्वेश्चन आ गया। अभी तक हमने जो शुरू के दो क्वेश्चन बनाए उसमें और मतलब एक बार में लगा रहे थे कि यही होगा कन्फर्म था, पर यहाँ पे दो दो पॉसिबिलिटी बनेगा, हम आपको दिखाते हैं कैसे। देखिए आपको क्या होगा कि इसमें बोल रहा है कि ये जो संख्या दिख रहा है ये एक छः अंक की संख्या है जो तीन, सात और तेरह से कटेगा, तो पक्का सात और तेरह का रूल लगाएंगे तो नाइन्टी वन से कटना चाहिए। तो हम लोग क्या सीखें, जो सीखें उस पर बात करते हैं। जैसे कि क्या सीखें कि चार पाँच पाँच जीरो ए और बी है, तो हम लोग जानते हैं कि सात और तेरह का जो रूल है इक्यानवे, उसमें क्या करना पड़ता है सात और तेरह वाला में। अच्छा तीन वाला हम लोग अलग से जब निकाल लेंगे वैल्यू तो रख के फिर जोड़ के देखते हैं कि तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा। तो पहले सात और तेरह देखेंगे। तो तरीका क्या होगा कि तीन तीन का पेयर बनाएंगे। देखिए यहाँ तीन तीन का पेयर बन गया। अब क्या होगा, ये तीन तीन का पेयर का जो डिफरेंस आएगा, यही तो डिफरेंस लेते हैं। तो जब हम डिफरेंस लेंगे तो ध्यान दीजिए बड़का में से छोटका घटाया जाता है। इसका मतलब चार सौ पचपन में से घटेगा ज़ीरो, ए और बी, यही तो घटेगा। और घटने पे जो आएगा, घटने पे अंतर करेंगे तो जो आएगा वो पक्का किसका मल्टीपल होगा, 91 का। तो यहाँ लिख दे रहे हैं कि 91 का वो मल्टीपल होगा, जो भी आए वहाँ 91 का मल्टीपल, मल्टीपल होगा 91 का। अब यहाँ देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जो भी यहाँ आएगा वो 91 का मल्टीपल होगा। तो अब 91 का कितना लिया जाए, तो आपको ये भी ध्यान देना होगा कि आपको 455 में से कुछ घटा रहे हैं, तो आपको लगभग 400 से लगभग संख्या लेना होगा, 400 से लगभग में। तो 400 के लगभग में आप लेंगे तो क्या क्या लेंगे आप, एक तो तरीका होगा, देखिए तो नौ पंजे पाँच बार में, पाँच बार में नौ पंजे। अच्छा ये देखिए, ये भी तरीका है। देखिए आप अगर आप ध्यान देंगे तो पाँच बार में क्या आ जाएगा, तो पाँच बार में आएगा पाँच एकम पाँच और नौ पंजे पैंतालीस, चार सौ पचपन ही आ गया। तो आप कह सकते हैं कि जो सर यहाँ आया वो 455 भी तो आ जाएगा, कितने बार में जी, पाँच बार में। देखिए पाँच एकम पाँच, नौ पंजे पैंतालीस, तो 455, 400 के नज़दीक है। अब आप देखेंगे क्या ये पॉसिबल है 455 यहाँ आ सकता है, तो देखेंगे हाँ आ सकता है। इसमें से ये घटाएंगे तो ये देखिए एक और बात, इसमें से ये घटा है तो ये आया है, इसका मतलब इसमें से ये घटाएंगे तो ये आएगा। तो पाँच में से पाँच गया तो कहेंगे ये कितना हो सके होगा, ज़ीरो। अच्छा पाँच में से पाँच गया, ये भी कितना हो जाएगा, ज़ीरो, ये भी ज़ीरो हो रहा है। और आप ध्यान दीजिए चार में से चार गया, ये ज़ीरो है, इसका मतलब क्या ए ज़ीरो और बी ज़ीरो रखने पे ये पॉसिबिलिटी बनेगा, घट के 455 आ जाएगा कि नहीं, इसका मतलब ये बन सकता है। तो अब आपको ये देखना होगा कि क्या यहाँ ए बराबर ज़ीरो रख देंगे और बी बराबर ज़ीरो रख देंगे तो तीन से भी कटेगा कि नहीं। देखिए समझिएगा, सात और देखिए समझने का तरीका समझिए, सात और तेरह के लिए इक्यानवे का मल्टीपल देखते हैं और उसके बाद जो वैल्यू आता है हम यहाँ रखते हैं और देखते हैं, वो तीन से अलग से चेक करते हैं क्या वो तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा। तो आप जब जीरो जीरो देख रखेंगे तो आप देखेंगे कि ये जोड़ने पे पाँच पाँच दस और चार चौदह, जीरो भी जोड़ेंगे तो चौदह ही रहेगा, तो चौदह तो तीन से नहीं कटता है। तीन से रूल क्या है, जोड़ इसको अलग से चेक करना पड़ता है तीन वाला, तो चौदह तो नहीं कटेगा। इसका मतलब हम जो नाइन्टी वन गुना पाँच लिए हैं चार सौ पचपन, ये हो सकता था, लेकिन यहाँ होगा नहीं क्योंकि ये तीन से भी तो कटना चाहिए संख्या, ये सात और तेरह से कट रहा है जीरो जीरो रखने पे, लेकिन वो तीन से नहीं कट रहा है, फिर वो तो तीन से नहीं कटेगा तो प्रॉब्लम है। तो तरीका क्या होगा, इसका मतलब पाँच बार में नहीं हो रहा है। अच्छा छः बार में लगाएंगे तो वो तो चार सौ पचपन से आगे भाग जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपको नाइन्टी वन गुना आप इसको पाँच बार में नहीं हो पा रहा है और छः बार में तो चार सौ पचपन से आगे निकल जाएगा और कुछ घटा के इससे कम आ सकता है, नहीं तो ये आएगा। तो हम कहेंगे चार बार में लगा के देखते हैं।
तो ये चार एकम चार और नौ चौके छत्तीस कितना लगेगा, ध्यान दीजिएगा ये कितना लगेगा, तो तीन सौ चौंसठ। तो अब देख लेते हैं, एक वो साइड में और लिख लेते हैं, ये वाला तो पॉसिबल नहीं हो पाया, अब एक और साइड में लिख के आपको समझाते हैं। चार सौ पचपन में से आप घटा रहे हैं जीरो ए ए, और ये घट के जो आएगा वो नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा, और इस बार जो मल्टीपल ले रहे हैं हम कितना ले रहे हैं, चार का ले रहे हैं, और चार का मल्टीपल जो आएगा वो कितना आएगा, तीन सौ चौंसठ आ रहा है। तीन सौ घट के कितना आ जाएगा, तीन सौ। एक बार और लिख दिए कि ज़्यादा समझ में आए आपको। तो अब देखिए, अब घटाई के लिखिए, अब यहाँ देखिए, अब समझिएगा कि इसमें से ये घटाने पे आया तो इसमें से ये घटाएंगे तो ये आ जाएगा, तो पाँच में से चार जाएगा तो हम कहेंगे ये एक हो जाएगा, और पाँच में से छः नहीं जाएगा, लेकिन चौ पंद्रह में से छः जाएगा तो ये नौ हो जाएगा, हो जाएगा नौ। तो अब देखिए, तो समझिए बात को, यहाँ पे अब बातों को समझिए यहाँ पे कि क्या होगा क्या नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। जैसे ये देखिए, ये एक है और ये नौ होगा, तो क्या यहाँ पॉसिबिलिटी तो बन रहा है। इसका मतलब ये है कि जहाँ पे हम जीरो जीरो लिए थे ये तो काम नहीं आया, जीरो जीरो वाला काम नहीं आया, लेकिन हम अगर ए के जगह नौ रख लें और बी के जगह क्या रख लें, वन रख ले, तो देखिए ये तो पक्का है कि नौ और एक रखने से यहाँ पॉसिबिलिटी बन जाएगा, जो नाइन्टी वन का मल्टीपल होगा चार बार में आ रहा है, और नाइन्टी वन का मल्टीपल होने का मतलब वो सात और तेरह से तो कंफर्म कट रहा है। अब तीन से कटना चाहिए, तो नौ और एक रख के देखिए, नौ और एक रख के देखिए क्या ये तीन से कटेगा, तो देखिए नौ तो तीन से कट ही जाएगा, और पाँच पाँच दस चार चौदह और एक पंद्रह भी तीन से कट जाएगा, इसका मतलब नौ और एक कंफर्म हो गया। देखिए आप पहले देखिए यहाँ दो दो पॉसिबिलिटी बन रहा था, एक तो बन रहा था इक्यानवे गुना पाँच पे चार सौ पचपन का, लेकिन ये चार सौ पचपन रखने से यहाँ जीरो जीरो आ रहा था और वो रखने पे तीन से नहीं कट रहा था। इसका मतलब ये है कि वो सात और तेरह से तो जीरो जीरो कट रहा है रखने पे, लेकिन वो तीन से नहीं कटेगा। तो आप चार से लगाएंगे, क्योंकि देखिए छः का पॉसिबिलिटी नहीं बनेगा, छः गुना कीजिएगा ना इसका तो चार सौ पचपन से ज़्यादा हो जाएगा, तो घट के कभी भी वो ज़्यादा कैसे आएगा, तो इसका मतलब पक्का चार गुना होगा, चार गुना किए हमारा आ गया। अब वो बोल क्या रहा है, क्या निकालने को बोल रहा है, ए प्लस बी, तो ए हमारा नौ है, ए हमारा नौ है और बी हमारा एक है, तो नौ और एक दस, इसका मतलब हमारा आंसर क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। तो देख लीजिए इसको, चीज़ों को समझिएगा तो बहुत अच्छा समझ में आएगा, और ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है और एकदम कुछ नहीं समझना। देखिए पिछला जो दो किए उसमें और कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रहा था, पर यहाँ दो दो पॉसिबिलिटी बन रहा है, मतलब इक्यानवे गुना पाँच करने पे भी जीरो जीरो रखने पे बन रहा था, पर वो जीरो जीरो रखने से तीन से नहीं कट रहा था। और एक इक्यानवे गुना चार रखें, देखिए छः वाला नहीं बनेगा क्योंकि चार सौ पचपन से ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए इक्यानवे का मल्टीपल चार गुना लिए तो तीन सौ चौंसठ भी रख सकते हैं, तो नौ और एक रखना होगा, और नौ और एक रखने से तीन से पूरा पूरा कट गया है। तो इस चीज़ को आप देख लीजिए। और मांग क्या रहा था आप ध्यान दीजिएगा, आपको ए प्लस बी मांग रहा था, ए प्लस बी मांग रहा था आपको नौ और एक दस।
तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो इसको समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो देखिए अभी तक जो तीन क्वेश्चन किए वो तीन सात तेरह वाला रूल था। तो इसमें सात और तेरह के लिए हम लोग अलग से नाइन्टी वन से चेक करते थे और उसके बाद हम लोग तीन वाला चेक करते थे अलग से वैल्यू रख के। तो इस चीज़ को जानिएगा, अब जो हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं वो तीन सात तेरह पे नहीं रहेगा, वो तीन सात ग्यारह पे रहेगा। तो ध्यान दीजिएगा, अब जो क्वेश्चन होगा वो तीन सात ग्यारह पे होगा। देखिए जैसे कि चार नंबर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मज़ेदार है, एग्जाम में आया हुआ, आपको अच्छा लगेगा। जैसे कि ये क्वेश्चन में आप ध्यान दीजिए, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इफ़ द डिजिट, जो डिजिट है वो कितना है, ये दिख रहा है, ये डिजिट, ये देखिए लिख ले रहे हैं यहाँ पे, जो डिजिट है यहाँ लिख लिया जाए, यहीं पे लिख दे रहे हैं। क्या डिजिट है कि two one eight seven X Y, ये डिजिट, ठीक है। अब क्या हो रहा है, अब ध्यान दीजिए, ये जो डिजिट है अब आपको पता है वो तीन सात ग्यारह, इस अभी हम लोग जो कर रहे थे उसमें तीन सात तेरह था, इस बार तीन सात ग्यारह है। तो जो ध्यान दीजिए वो जो डिवाइड, ये जो संख्या है वो किससे किससे डिवाइड हो रहा है, तो तीन से, सात से और तेरह ग्यारह से। तो इसका मतलब सात और ग्यारह का रूल जो है ग्यारह सत्ते सतहत्तर से डिविजिबल होगा वो। और सात और ग्यारह के लिए हम लोग पेयरिंग सीखे थे तीन तीन का। देखिए तीन तीन का पेयर कर लेते हैं, ध्यान दीजिएगा तीन तीन, ये सात और ग्यारह में ये लगता है, तो तीन तीन का पेयर करके आप इसका डिफरेंस लेंगे, तो डिफरेंस लेंगे तो बड़ा वाला पहले ऊपर, तो बड़ा वाला यहाँ तो सात एक्स वाई आएगा, और जो छोटा वाला है वो कहाँ है दो सौ अट्ठारह, ये नीचे। और ये जो अंतर आएगा वो पक्का किससे डिविजिबल होगा। अभी अभी हमने सीखा था जब सा, सात और वहाँ तेरह था तो तेरह सत्ते इक्यानवे ले रहे थे, लेकिन यहाँ सात और ग्यारह है तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर लेंगे। इसका मतलब यहाँ जो भी संख्या होगा, जो भी यहाँ घट के जो आया होगा वो पक्का सतहत्तर का मल्टीपल होगा। सतहत्तर का क्या होगा, मल्टीपल होगा। ध्यान दीजिएगा तो खूब समझ में आएगा। सतहत्तर का क्या होगा, मल्टीपल होगा, मतलब यहाँ जो भी घट के आएगा वो सतहत्तर का मल्टीपल होगा। तो अब देखिए तो सतहत्तर का मल्टीपल लेना है, और ध्यान दीजिए मल्टीपल लेने पर ध्यान ये दिया जाता है कि सात सौ में से दो सौ के करीब घट रहा है, तो पक्का यहाँ जो आएगा वो पाँच सौ के करीब आएगा। तो पाँच सौ के करीब कितना बार में आ जाएगा, देखिए तो सत सत्तर उनचास, हाँ सात छः छः तो कम हो जाएगा। आप देखिएगा इसको सात बार में आप ले लीजिए, इसमें सात बार में देखिएगा ये 500 के करीब हो जाएगा, क्योंकि देखिए हम करके भी दिखा दे रहे हैं आपको गुना, आप गुना करके देख लीजिए। सत्रह सत्रह उनचास का नौ, हाथ में चार, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन में अगर हम चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी थ्री हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? तो ये फिफ्टी थ्री हो जाएगा। आ रहा है समझ में? तो देखिए आपको ये सात के मल्टीपल में हम लोग पाँच सौ थर्टी नाइन ले रहे हैं और आपको पता है कि सात सौ में से लगभग दो सौ जाएगा तो पाँच सौ के करीब आएगा। अच्छा अगर आप छः बार में लेंगे ना तो बहुत कम हो जाएगा और आठ बार में लेंगे तो और ज़्यादा हो जाएगा। आप ले के देख लीजिएगा। इसका मतलब अब देखिए ध्यान से, इसमें से ये घटाए हैं तो ये आया है, तो इन दोनों को जोड़ने से वो ऊपर वाला आएगा। तो नौ और आठ, देखिए यहाँ पे कलर बदल दे रहे हैं आपको समझाने के लिए। नौ और आठ कितना होगा? नौ और आठ सत्रह, तो सत्रह का सात लेना होगा। नौ और आठ सत्रह, तो सत्रह का क्या लेंगे? सात लेंगे। और देखेंगे एक हाथ में नौ और आठ सत्रह का सात हाथ में एक, तीन और एक चार और एक पाँच, इसका मतलब ये पाँच होगा। देख लीजिए, और ये देख लीजिए पाँच और दो सात दिख रहा है। इसका मतलब ये है कि आपका x कितना आ गया, आपका x जो आएगा, आपका जो x आया वो पाँच आ गया, और जो आपका y आया वो कितना आ गया, सात आ गया। और आपका जो इक्वेशन है वो x square plus y square है। आपका जो इक्वेशन है वो क्या है, x square plus y square चाहिए, यही तो चाहिए आपको। तो एक्स स्क्वायर का मतलब आपको पाँच का स्क्वायर देखना होगा और प्लस सात का स्क्वायर देखना होगा, कितना हो जाएगा। तो जोड़ के देखिए ये तो पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस में आपको जोड़ना होगा सात का स्क्वायर कितना होता है, फोर्टी नाइन। अगर हम जोड़ेंगे तो नौ और पाँच चौदह का चार हाथ में एक, चार दो छः और एक सात, चौहत्तर। इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, चौहत्तर। एक बात और, और कोई पॉसिबिलिटी यहाँ नहीं बन रहा था। आपको लगा होगा कि सर आप तीन वाला क्यों नहीं चेक किए, एक तो पॉसिबिलिटी यहाँ नहीं बन रहा है। आप चाहें तो यहाँ पे ना एक्स के जगह, इस एक्स के जगह क्या रख लें, पाँच, और इस वाई के जगह सात जो आया है ये रख लीजिए सात, ठीक है। और यहाँ सात रखने के बाद भी आप चेक कर सकते हैं, चेक कर लीजिए। देखिए यहाँ पे सात रख के चेक कर सकते हैं कि ये तीन से भी तो आप कह सकते हैं कि तीन से भी तो कटना चाहिए, तो ये तीन से कट जाएगा। आप चेक कर लीजिए, देखिए तीन से कट रहा है कि नहीं। सात पाँच बारह तीन से कट जाएगा, आठ सात पंद्रह तीन से कट जाएगा, और दो और एक तीन, तीन से कट जाएगा। इसका मतलब पक्का है कि वो सात ग्यारह से तो कट ही रहा है, साथ में वो तीन से भी कट रहा है। इसका मतलब ये कन्फर्म है हमारा। कर लीजिए, अगला बढ़ा जाएगा। देख लीजिए, देखिए चीज़ों को आप समझिएगा तो खूब अच्छा समझ में आता है। समझना पड़ता है जी, हर चीज़ को समझिए, और उसमें करना कुछ है नहीं। सात ग्यारह वाला जो रूल है हम पिछले क्लास में सिखाए हैं कि कैसे कॉम्बिनेशन वाला रूल यूज करते हैं। तो सात ग्यारह का मल्टीपल सतहत्तर का गुना होगा, पाँच सौ के करीब लेना है, ये ले लिए। उसके बाद आप इस पाँच सात को रख के देख लीजिए वो तीन से भी कट रहा है कि नहीं, उसके बाद आप सॉल्व कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे।
पाँच नंबर क्वेश्चन धीरे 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 हो जाएगा। और एक और बात है, ये आपका जो डिजिबिलिटी का ये लास्ट क्लास है, डिजिबिलिटी मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया है। अब हम लोग न्यू चैप्टर शुरू करेंगे इसके बाद। तो ये ये वीडियो आपका लास्ट वीडियो है डिजिबिलिटी का, और ये पूरा हम ख़त्म कर देंगे आज। कुछ क्वेश्चन बचा है एक दो वो भी करा देंगे। अब देखिए ये क्वेश्चन कराए, यदि ये पाँच अंकों की संख्या कितना दिख रहा है, ये four three six X Y लिख लेते हैं यहाँ पे, four three six X Y ये संख्या है, और कह रहा है ये जो है तीन सात ग्यारह से कट रहा है। तो अभी अभी बताएं कि हम लोग क्या करते हैं, सात और ग्यारह का कॉम्बिनेशन वाला रूल सीखे हैं। ये ग्यारह सत्ते सतहत्तर, इसका मतलब पक्का सतहत्तर का मल्टीपल होगा जो पेयर बनेगा। देखिए पेयर का जो अंतर बनेगा, हम लोग अगर यहाँ पेयर बनाए तीन तीन का तो ये तो बन जा रही है, ये नहीं बन रहा तो जीरो लेके बनाना सिखाए थे, ये बन गया तीन तीन का पेयर। अब इन दोनों का डिफरेंस, तो आप बड़का ऊपर रखेंगे छोटका नीचे, तो डिफरेंस का मतलब होगा कि सिक्स एक्स वाई जो है और नीचे क्या रखना होगा जीरो फोर थ्री, और इन दोनों का जो डिफरेंस यहाँ आएगा वो पक्का किसका मल्टीपल होगा, क्योंकि वो सात और ग्यारह से भी कट रहा है तो सतहत्तर से आ, कटेगा, इसका जो डिफरेंस होगा। हम कॉम्बिनेशन रूल आप जरूर पिछला वीडियो में देखिए तो समझ में आएगा कैसे हो रहा है। तो यहाँ जो आएगा वो सतहत्तर का मल्टीपल होगा, तो सतहत्तर का मल्टीपल होगा, जो भी घट के आएगा, जो भी यहाँ पे घट के आएगा वो किसका मल्टीपल होगा, सतहत्तर का मल्टीपल होगा। अब देखिए आपको समझना होगा कि 600 में से कुछ 43 घट रहा है तो ये करीब 600 के करीब होगा जो आएगा। तो सतहत्तर का कौन सा मल्टीपल ऐसा होगा जो 600 के करीब आएगा, तो सात बार में तो 539 आ रहा था ना, सात बार में, पिछला बार सात बार में, तो ये सात बार में तो कम हो जाएगा ना, 539 नहीं होगा, तो आठ बार में ले लीजिए। तो आठ बार में क्या लेंगे, आठ बार में लीजिए, देखिए कितना आ रहा है। अगर हम आठ बार में लेंगे तो क्या 600 के करीब जाएगा, आठ सत्ते छप्पन का छः, हाथ में पाँच, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन और पाँच, छप्पन और पाँच कितना हो जाएगा इकसठ। इसका मतलब यहाँ 616 आ जाएगा। और 616 जो, अच्छा आपको लगेगा कि सात बार में तो यहाँ 539 हो जाता है, वो कभी घट के 600 में से 43 घट के कभी 539 पहुंच ही नहीं सकता, तो सात बार में नहीं ले सकते हैं, आठ बार में ही लेना होगा। नौ बार में तो लग रहा है 700 के करीब चला जाएगा, और 700 के करीब नहीं हो सकता ये कभी। 600 में से कुछ घटेगा तो छः सौ, छः सौ के करीब आएगा, 700 कैसे आएगा। तो अब देखिए इसको ये निकालना है ऊपर में, तो छः और तीन आपको सिखाए थे ये वाला बात, छः और ये इसमें से ये घट के आए तो इन दोनों को जोड़ने से वो आएगा छः और तीन नौ, इसका मतलब वाई कितना आ जाएगा यहाँ नौ आ जाएगा, और ये दोनों को जोड़िए चार और एक पाँच, ये पाँच आ जाएगा, तो ये x पाँच आ गया, y नौ आएगा। अब यहाँ पे देखिए इससे क्या आएगा कि ये पता चल गया कि x पाँच होगा y नौ होगा, और इसमें क्या पता चला ये सतहत्तर से मतलब सात और ग्यारह से कटेगा, लेकिन तीन वाला के लिए हम बोले हैं यार रख के आपको चेक कर लीजिए एक बार, कन्फर्म हो लीजिएगा, कन्फर्म होना जरूरी है कि तीन से भी तो कटना चाहिए, तो क्या ये तीन से कटेगा कि नहीं कटेगा एक बार कन्फर्म होइए। देखिए तीन से कट रहा है तो देखेंगे नौ तो कट जाएगा तीन से, अच्छा छः और तीन नौ तीन से कट जाएगा और पाँच चार भी नौ तीन से कट जाएगा। इसका मतलब कन्फर्म है कि यही हमारा एक्स और वाई का वैल्यू होगा। मतलब आपका जो एक्स का वैल्यू आया वो कितना आ गया, तो कहेंगे ये पाँच आ गया सर, एक्स का वैल्यू पाँच आ गया। और वाई का जो वैल्यू आया वो कितना आ गया, नौ आ गया। वाई का जो वैल्यू आया वो कितना आ गया, नौ आ गया। तो अब हम लोग रख लेते हैं, हम लोग को क्या निकालना था, x plus y plus x into y, यही तो निकालना है। तो x जो है हमारा पाँच है, तो पाँच प्लस नौ और प्लस पाँच गुना नौ कितना हो जाएगा, तो नौ पंजे पैंतालीस और नौ, सॉरी यहाँ पैंतालीस नहीं होगा, नौ यहाँ जोड़ना है, ध्यान दीजिएगा। नौ और पाँच कितना हो जाएगा, चौदह, और प्लस नौ पंजे पैंतालीस, तो जोड़ने पे कितना आ रहा है, पाँच चार नौ और चार और एक पाँच, इसका मतलब यहाँ फिफ्टी नाइन आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। देख लीजिए। तो ये काफ़ी आसान है। अच्छा यहाँ कहाँ ज़्यादा लिख रहे हैं, अगर आप ध्यान दीजिएगा तो ज़्यादा नहीं लिखा जा रहा है, छोटा सा बात है। आप तीन तीन का पेयर बनाइए, क्योंकि सात और ग्यारह का कॉम्बिनेशन रूल लगा रहे हैं हम। यहाँ पेयर लगा के देखना होगा कि वो सतहत्तर के मल्टीपल में होगा, और आप देख लीजिए देख के कि कोई और पॉसिबिलिटी नहीं ना बन रहा है, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रहा है, बनेगा तो फिर रख रख के तीन से चेक कर लेंगे हम लोग। तो इस चीज़ को आप देख लीजिए। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे, छः नंबर देखेंगे अब हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग अब छः देखा जाए, छः देखिए, ये क्वेश्चन देखिए। अब ये क्वेश्चन भी देखिए, ये भी तीन सात ग्यारह वाला ही है। तो हम यहाँ दे लिख दे रहे हैं, देखिए हम शुरू कर रहे हैं बनाना, अब ध्यान दीजिएगा। यहाँ दिख रहा है कि पाँच है, तीन है, आठ है और एक्स और वाई है, ठीक है। और ये एक्स वाई है, ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ के बाद ये अलग है, सेपरेट है, और ये तीन सात और ग्यारह से कट रहा है। तो हम कहेंगे कि अब इसका तीन तीन का पेयर बनाइए जी, तीन का पेयर बन गया, कॉम्बिनेशन रूल लगा रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखेंगे कि तीन तीन का पेयर लगाए, यहाँ जीरो एक पेयर कम पड़ रहा है तो जीरो लेके पेयर बनाते हैं। और सिखाए थे कि बड़का में से छोटका घटाइएगा, तो बड़का जो होगा वो आठ एक्स वाई होगा, होगा कि नहीं होगा। और जो छोटका होगा वो कितना होगा, जीरो फाइव थ्री होगा। और जो यहाँ घट के आएगा वो पक्का किसका मल्टीपल होगा जी, तो हम कहेंगे सर तेरह सॉरी ग्यारह सत्ते सतहत्तर। तो यहाँ लिख रहे हैं कि यहाँ जो घट के आएगा वो सतहत्तर का मल्टीपल होगा, सतहत्तर का मल्टीपल होगा, जो भी आएगा सतहत्तर से वो पूरा पूरा कटेगा, मल्टीपल होगा। तो सतहत्तर का कौन सा मल्टीपल जो होगा वो आपको कितने के करीब, 800 के करीब जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे आठ एक्स वाई है और इसमें से तिरपन घटेगा तो 800 के लगभग करीब ही बचेगा, क्योंकि दो अंक ही तिरपन ही घट रहा है। तो ये तो आप जान, ये तो बहुत आसान हो जाएगा कि ये दस बार में ही होगा।
दस बार में सतहत्तर गुना दस, आप देखिए सतहत्तर गुना दस करने से क्या आएगा, सात सौ सत्तर आ जाएगा, जो आठ सौ के करीब है कि नहीं। एक बार आप चेक कर लेंगे कि कंफर्म भी हो लेंगे कि देखिए ये दस बार में सात सौ सत्तर होगा जो आठ सौ के नज़दीक। ग्यारह लीजिएगा तो अब वो बहुत पार हो जाएगा, भाग जाएगा ज़्यादा। तो इस चीज़ को जानिएगा, दस बार में लगेगा तो यहाँ दस बार में लगेगा, ध्यान दीजिएगा। काफ़ी हवा बह रहा है जी, आज मौसम काफ़ी अच्छा है, आंधी पानी सब आने वाला है, तो थोड़ा सा देखेंगे हम लोग इस चीज़ को देखेंगे। काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है, काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है जी, तो देखिएगा इसको, खूब हवा चल रहा है जी। तो देखिए अगर आप देखेंगे तो सतहत्तर का वो मल्टीपल जो होगा वो कितना है, सात सौ सत्तर होगा, ठीक है, दस बार में। अब अगर आप ध्यान दीजिएगा इसमें तो क्या बता रहे थे आपको, आगे बढ़ते हैं कि अब अच्छा ऊपर निकालना है तो तरीका आपको सिखाया हुआ है, क्या तरीका, इन दोनों को जोड़ने से आएगा तो ये पक्का तीन होगा, और ये सात और पाँच बारह, तो बारह का यहाँ तो दो ही रखाएगा और सात एक, ठीक है, इसका मतलब वहाँ दो होगा वहाँ तीन होगा, मतलब वो दो। अच्छा अब इसको रख के भी चेक कर लीजिएगा कि देखिए इसका मतलब ये है कि आठ सौ तेईस में से तिरपन जाएगा तो सात सौ सत्तर बचेगा। अब अगर आपको देख लीजिए आप यहाँ रख के कि क्या x बराबर दो और जो तीन y बराबर है वो तीन रखने से क्या हमारा काम बन जाएगा, इस चीज़ को देख लीजिए। तो आप देखिए जो x बराबर दो और तीन y बराबर तीन रखने से, अब देखिए ये तो चेक हो गया सात और ग्यारह, यहाँ रख के तीन से चेक करते तो क्या ये तीन से कटेगा, चेक करते हैं तो, तो तीन से तीन गया, आठ और दो दस और पाँच पंद्रह गया और तीन से तीन गया, इसका मतलब ये है कि कंफर्म है तीन से भी कट जाएगा। मतलब हो क्या रहा है, सतहत्तर का मल्टीपल लगा के हम सा, सात और ग्यारह का कॉम्बिनेशन रूल लगा रहे हैं और उसके बाद हम लोग क्या देख रहे हैं, देख रहे हैं कि जो x और y का वैल्यू रख दे रहे हैं वहाँ, और उसके बाद देख रहे हैं क्या वो उसको रखने के बाद तीन से कटेगा, और तीन से क्या नियम होता है, जोड़ जोड़ के देखा जाता है वो तीन से कट रहा है कि नहीं, तीन का मल्टीपल हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका कन्फर्म हो गया कि जो x आएगा वो दो आ रहा है और जो y होगा वो कितना आ रहा है, तीन आ रहा है, ठीक है, x दो आ रहा है और y कितना आ रहा है, तीन आ रहा है। तो अब आपको जो क्वेश्चन है वो क्या है कि आपको बताना क्या है, x square plus y square, यही तो बताना है। तो दो का स्क्वायर और प्लस तीन का स्क्वायर, तो कहेंगे ये चार हो गया और ये नौ हो गया, नौ और चार कितना आएगा जी, तेरह आएगा। इसका मतलब इसका आंसर कितना हो गया, तेरह हो गया। तो काफ़ी खूबसूरत है क्वेश्चन, काफ़ी खूबसूरत है और आज मौसम भी काफ़ी खूबसूरत है, दोनों खूबसूरत हैं जी। तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, अब आपको अच्छा लगेगा पढ़ के, और कोशिश कीजिए समझने का, एकदम आसान सा मेथड, इससे आसान मेथड इसका नहीं हो सकता, एकदम ईजी मेथड बता रहे हैं। तो इसको देख लीजिए। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है वो अगला, जो अगला है वो लास्ट क्वेश्चन है जी। तो हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाएंगे।
ठीक है, तो इसको मिटाया जाएगा। अब मिटाया क्या जाएगा, मतलब अगला लगाया जाएगा। देखिए ये छः हो गया, सात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। अच्छा ये क्वेश्चन में देखिए, ये क्वेश्चन क्या है, ये पॉसिबिलिटी वाला क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इसमें दो दो पॉसिबिलिटी बनेगा। हम जानबूझ के आपको पॉसिबिलिटी वाला एक क्वेश्चन लाए कि जहाँ दो दो वैल्यू मैच करे, इससे हम लोग चेक करने में आसानी हो। तो ये क्वेश्चन भी वैसा ही है। अब देखिए कि पॉसिबिलिटी वाले में कैसे क्या डील कीजिएगा, कैसे, जैसे कि वहाँ क्या है, संख्या जो है पाँच तीन पाँच ए बी, आपको तीन तीन का पेयर बनाना है, यहाँ मिसिंग है तो आप जीरो ले लेंगे, तीन तीन का पेयर बना लिए, बना लिए। और आपका फिर क्या तरीका होता है, आप इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं तो बड़का में से छोटका घटाएंगे तो फाइव ए बी में से क्या घटाएंगे आप, जीरो फाइव थ्री घटाएंगे, घटाएंगे जीरो फाइव थ्री, घटाएंगे कि नहीं घटाएंगे। और जो घटा के आएगा वो ग्यारह सत्ते सतहत्तर का मल्टीपल होगा, सतहत्तर का क्या होगा, मल्टीपल होगा जी, सतहत्तर का मल्टीपल होगा। तो ये चीज़ें आप समझेंगे, ये थोड़ा सा आपको लगेगा कि ये थोड़ा सा क्वेश्चन अच्छा है, लेकिन एग्जाम में तो आ रहा है ना, अच्छे क्वेश्चन तो एग्जाम में आएंगे, तो आपको समझना होगा, हर चीज़ आपको समझना होगा। तो सतहत्तर का मल्टीपल होगा और वो कितने के करीब होगा जी, पाँच सौ के करीब होगा। और ध्यान दीजिए यहाँ पे, तो हम लोग देखते हैं करके कि क्या क्या पॉसिबिलिटी इसका बनेगा। देखिए, अच्छा एक बार आप लीजिए, अच्छा अगर हम ध्यान दें तो सतहत्तर गुना अगर हम छः करें कितना आएगा, सात छक बयालीस, तो दो, सात छक बयालीस का कितना आ जाएगा दो, हाथ में चार, सात छक बयालीस और बयालीस और चार छियालीस। क्या चार सौ बासठ यहाँ यूज किया जा सकता है? चार सौ बासठ यहाँ यूज किया जाता है तो रख के देख लेते हैं ना, अपने पता चल जाएगा क्या चार सौ बासठ हम यहाँ यूज कर सकते हैं, कितना मल्टीपल हो रहा है, छः गुना। तो देखिए तो ऐसा क्या पॉसिबिलिटी बन सकता है, तो तुरंत चेक हो जाएगा, तीन और दो पाँच, इसका मतलब यहाँ पाँच होगा, और छः पाँच ग्यारह, तो ग्यारह का यहाँ क्या होगा, एक होगा, और चार और एक पाँच, इसका मतलब यहाँ पॉसिबिलिटी बन रहा है। यहाँ पे अगर पाँच सौ पंद्रह रहेगा और तिरपन घटेगा तो चार सौ बासठ आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे ये पॉसिबिलिटी यहाँ बन रहा है आपका चार सौ बासठ वाला, देख लीजिए इसको बना के चार सौ बासठ वाला बन रहा है। तो अगर हम देखें तो चार सौ बासठ वाला यहाँ पे हम लगा के देखते हैं, क्या लगा के देखते हैं कि क्या हम ए के जगह एक रखेंगे और बी के जगह पाँच रखेंगे तो हमारा काम ये जो आएगा ये किससे कट जाना चाहिए, ये बी के जगह कितना रखेंगे पाँच, तो हमको छः से कटना, तीन से कटना चाहिए, यही तो तरीका है। तो देखेंगे तीन से कट रहा है, पाँच और एक छः, और पाँच पाँच तीन और तीन तेरह, पाँच पाँच दस तीन तेरह नहीं कट रहा है। इसका मतलब जो हम छः वाला मल्टीपल लिए हैं या एक और पाँच पॉसिबल है, लेकिन वो सतहत्तर से मतलब सात और ग्यारह से कट रहा है, पर यहाँ हम जब वैल्यू रख रहे हैं तो ये जोड़ने पे तीन से भी कटना चाहिए, तीन का रूल लगा रहे हैं लेकिन यहाँ नहीं कट रहा है। देखिए पाँच और एक छः नहीं कट रहा है, इसका मतलब इसका मतलब और पॉसिबिलिटी बनेगा। तो देखते हैं कि और क्या पॉसिबिलिटी बन सकता है।
तो इसका मतलब ये है कि और लगा के देखते हैं। तो हम लोग लिखेंगे फाइव ए बी है, एक और बार लिख देते हैं आपको समझाने के लिए, जीरो फाइव थ्री, और इसको घटाएंगे तो वो जो आएगा वो सतहत्तर का क्या आएगा, मल्टीपल आएगा। क्या आएगा, सतहत्तर का मल्टीपल आएगा। तो हम लोग अब ये देखेंगे कि क्या अगला और किससे लगा लेंगे तो हो जाएगा। तो हम लोग अब लगा के देखते हैं कि एक बार देखिए छः बार में तो लगा के देखे नहीं हो पा रहा है, तो क्या सात बार लगाने से हो जाएगा? सात बार लगाने से क्या आएगा, सतहत्तर का मल्टीपल अगर हम सात लेंगे तो सत सतई उनचास, उनचास का क्या आएगा नौ, और सात सतई उनचास का नौ हाथ में चार, सात सतई उनचास, उनचास और चार तिरपन, फिफ्टी थ्री। तो देखेंगे क्या ये भी पॉसिबिलिटी बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा। आप देख लीजिए करके, पॉसिबिलिटी बनने का मतलब आप करके देखिए कि कितना होगा, नौ और तीन बारह, तो बारह का यहाँ दो रखाएगा और बचेगा क्या एक, और तीन और एक, सॉरी पाँच और तीन आठ और एक नौ, इसका मतलब ये भी एक बन जाएगा, मतलब पाँच सौ नाइन्टी टू रहेगा तो तिरपन घटाने से पाँच सौ थर्टी नाइन आ जाएगा। इसका मतलब ये भी एक पॉसिबिलिटी बन रहा है। देखिए क्या हो रहा है, एक और पाँच यहाँ बन रहा था पॉसिबिलिटी, जब हम एक पाँच रख रहे हैं तो क्या हो रहा है, वो तीन से नहीं कट रहा है, तो इसका मतलब एक और पॉसिबिलिटी बन रहा है, तो अगला ले लेंगे हम सात बार में। अच्छा आठ बार में लेंगे तो, तो पार हो जाएगा छः सौ के, तो वो नहीं ले पाएगा, सात बार में ले सकते हैं। तो यहाँ पे क्या आया, ए बराबर, इस बार क्या आया, ए बराबर नौ। इसका मतलब ये है कि क्या हम यहाँ पे देखेंगे क्या ए बराबर हम नौ रख दें और बी बराबर हम कितना रख दें, दो, तो क्या तीन से भी कट जाएगा? तो एक बार आप चेक कर लीजिए इस चीज़ को। तो नौ तो कटेगा ही कटेगा, पाँच, पाँच तीन आठ तीन तेरह और दो पंद्रह, ये कट जा रहा है। इसका मतलब ये है कि ये कन्फर्म हो गया कि ये वाला काम आएगा, ये पॉसिबिलिटी नहीं बन रहा तीन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका मतलब कन्फर्म हो गया कि ए बराबर हमारा कितना होगा, नौ होगा, और जो बी बराबर कितना होगा हमारा, दो होगा। तो जो निकालना है अब देख लेते हैं क्या निकालना था, इस इसमें निकालना था ए स्क्वायर, क्या है, A square minus B square और प्लस ए बी, यही तो निकालना है। तो ए स्क्वायर का मतलब ये होगा कि नौ का स्क्वायर इक्यासी हो जाएगा, माइनस ये कितना हो जाएगा दो का स्क्वायर और प्लस नौ गुना दो। तो देखिए ये तो इक्यासी और माइनस चार और प्लस का कितना नौ दूनी अट्ठारह, यही तो होगा। तो आप इसमें जोड़िए, अगर हम इक्यासी में से चार जाएगा तो कितना हो जाएगा, तीन घटाएंगे तो सतहत्तर हो जाएगा, सतहत्तर हो जाएगा। और सतहत्तर में जब हम अट्ठारह जोड़ेंगे तो आठ सात पंद्रह का पाँच हाथ में एक, आठ सात पंद्रह का पाँच और हाथ में एक, सात और एक आठ और एक नौ, इसका मतलब हमारा उत्तर कितना आ गया नाइन्टी फाइव। तो हमारा उत्तर कितना, तो ये देखिए दो दो पॉसिबिलिटी बन रहा था। तो ये चीज़ समझिएगा, क्वेश्चन का लेवल जो है बहुत अच्छा है, ध्यान देना पड़ेगा आपको, इस पे ध्यान देना होगा आपको कि कैसे बन रहा है। तो यहाँ दो दो पॉसिबिलिटी बन रहा था, एक तो छः बार में लगा रहे थे तो भी ए और बी आ जा रहा है, लेकिन उसको रखने से हमारा तीन से नहीं कट रहा था, और उसके बाद एक सात से लगा रहे हैं तो भी, अब देखिए आठ से कोई कहेगा आठ से क्यों नहीं लगा, आठ से लगा के देखिएगा ना, वो तो पाँच सौ के ऊपर का वैल्यू आ जाएगा, तो पाँच सौ कुछ में से कुछ घटा के पाँच सौ से ऊपर थोड़ी आने वाला है। तो समझिएगा इस चीज़ को, देख लीजिए, चीज़ को देख लीजिए, समझ लीजिए। तो हम लोग ख़त्म किए आपको DIVISIBILITY, पूरा पूरा DIVISIBILITY हम आपको पढ़ा दिए, पूरा DIVISIBILITY आपको समझा दिए। आपका काम है इसको खूब अच्छे से रिवीजन कीजिए, चीज़ों को पढ़िए। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही।